Hello and welcome viewers to learn together आईए, आज की इस वीडियो में जानते हैं Candid का मतलब उसकी प्रनांसियेशन और साथ में देखेंगे कि Candid शब्द का हमें sentence में इस्तमाल कैसे करना है वीडियो के end में बताया गया है कि Candid शब्द के synonyms और antonyms क्या होते हैं तो सबसे पहले Candid की प्रनांसियेशन देख लेते हैं तो सबसे प्रनांसियेशन देखेंगे के लिए इस्तमाल करते हैं तो आएए से बहतर समझने के लिए कुछ sentence examples देखते हैं with the word Candid The two presidents have had Candid talks about the current crisis The two presidents have had Candid talks about the current crisis तोनो राश्ट्रपतियों ने मौझूता संकत के बारे में खुल कर बाचीत की He is quite Candid with his friends He is quite Candid with his friends वे अपने दोस्तों के साथ काफी सपश्टवादी है Let me hear your Candid opinion Let me hear your Candid opinion मुझे आपकी सपश्ट राइ सुन्ने दो She was quite Candid about the difficulties the government is having She was quite Candid about the difficulties the government is having सरकार को हो रही दिक्कतों के बारे में वह काफी सपश्ट थी आएब हम Candid के synonyms या similar words देख लेते हैं Frank सपश्टवादी होना Honest हिमानदारी से कोई बात बोलना Open खुल कर कोई बात बोलना Straightforward सीधा और साफ बोलना वही Candid के antonyms या opposite words है Tricky चल करना तो जहां एक और Candid का मतलब होता है कि आप खरा बोल रहे हैं सपश्ट बोल रहे हैं और सच बोल रहे हैं वहीं उसका opposite है Tricky चल करना कने चलाकी, लाइन छूट बोलना, डिसओनेस्ट बेमानी करना तो simple शब्दों में Candid का मतलब होता है घरा बोलना, निश्कपट होना, सच्चा, सरल, सपश्टवादी, मासूम, खुले दिल से बात चीत करना या साफ दिल से कोई बात कहना अब आपकी बारी, नीचे कमेंट में, आप Candid शब्द से sentence बना कर बताएं Thank you for watching this video, meet you next time with a new word Until then, keep learning, read lot of books and stay happy